Hi friends, welcome back to Radhika's Delicacies. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ maharashtrian thali, जो कि बहुत ही टेस्टी होने वाली है। इस थाली में हम बनाएंगे दाल, पनीर की सब्ज़ी, राइस, भिंडी की सब्ज़ी, पूरी और इसके अलावा और भी चीज़ें आपको इस थाली में मिलेगी।
तो इस रेसिपी को आप एंड तक ज़रूर देखिए और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये मज़ेदार रेसिपी।
तो सबसे पहले हम पनीर की सब्ज़ी के लिए मसाला बनाएंगे। तो उसके लिए एक पैन में दो बड़े चम्मच तेल गरम कर ले और जैसे ही तेल गरम हो जाता है तब उसमें एक कटा हुआ प्याज, अदरक, लहसुन, कोरिएंडर स्टेम्स और 10 से 12 काजू मिला दे। अब इन सारी चीज़ों को हम 5-10 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। जैसे ही प्याज अच्छे से भून जाएगा तब हम गैस को बंद कर देंगे और मसाला थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। फिर उसके बाद हम इस मसाले को एक मिक्सी में डालकर इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल इतना ही फ़ाइन पेस्ट हमें बना लेना है। अब नेक्स्ट प्रोसेस में हम फिर से एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल गरम कर लेंगे और फिर उसमें थोड़ा सा बटर, जीरा और हींग डाल दे। जैसे ही जीरे की खुशबू आने लगेगी तब उसमें ये मसाला मिला दे और इस मसाले को हम हल्का सा ब्राउन कलर आने तक अच्छे से पका लेंगे। तो इसलिए मैंने इसे कवर कर दिया है और बीच-बीच में मैं इसे चलाती भी रहूँगी ताकि मसाला जले नहीं और ये अच्छी तरीके से भून जाए। तो ये देखिए, मसाला अब अच्छी तरीके से भुन चुका है। तब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। अब इन सारे मसालों को अच्छे से मिला दे और फिर हम इसमें आधा कटोरी टमाटर प्यूरी ऐड कर देंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम 10-15 मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे और इसी के साथ हम पनीर को भी टॉस कर लेंगे। तो उसके लिए मैंने एक पैन में थोड़ा सा बटर गरम किया है और फिर उसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर मिलाकर पनीर को हल्का सा टॉस कर लिया है। 10-15 मिनट के बाद आप देख सकते हो कि ग्रेवी में से तेल अच्छे से छूटने लगा है, मतलब हमारा मसाला बिल्कुल रेडी है। फिर हम इसमें ये पनीर के टुकड़े डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला दें। अब सबसे लास्ट में हम इसमें गर्म पानी ऐड करेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करके हम इसमें स्वाद अनुसार नमक मिलाएंगे।
और 10 मिनट के लिए इसे कवर करके पकाएँगे। अब आप देख सकते हो कि हमारी ग्रेवी बिल्कुल तैयार है। तो लास्ट में हम इसे थोड़े से धनिया पत्ता से गार्निश करेंगे। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो अब हम चावल और दाल बनाएँगे। तो उसके लिए मैंने एक कप चावल लिया है और उसे अच्छे से वॉश करके उसमें आधा ग्लास पानी ऐड कर दिया है। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक मिलाकर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब एक दूसरे पैन में मैंने आधा कप मूंग दाल ली है और उसे भी अच्छे से वॉश करके उसमें आधा ग्लास पानी ऐड कर दिया है। तो चलिए अब हम इसे प्रेशर कुकर में पकाने के लिए रख देते हैं। अब प्रेशर कुकर की तीन से चार सीटी होने तक हम इसे अच्छे से पका लेंगे। जैसे ही सीटी हो जाएगी तब हम कुकर को अच्छे से ठंडा होने देंगे और फिर उसे खोलेंगे। सीटी होने तक हम भिंडी की सब्ज़ी बना लेंगे। तो उसके लिए भिंडी को अच्छे से वॉश करके हम इसे ऐसे कट कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल गरम कर लेंगे और जैसे ही तेल गरम हो जाएगा तब उसमें हम हींग, आधा चम्मच जीरा, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब उसके तुरंत बाद उसमें कटी हुई भिंडी को मिलाकर इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे कवर करके इस पकाएँगे। 10 मिनट के बाद आप देख सकते हो कि हमारी भिंडी पूरी तरह से पक चुकी है। अब स्वाद अनुसार नमक मिला दे और सबसे लास्ट में मूंगफली का पाउडर मिलाकर सब्ज़ी को हल्का सा टॉस कर ले। अब हमारी भिंडी की सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। अब हमारा कुकर भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो चलिए हम दाल को तड़का दे देते हैं। तो उसके लिए एक पतीले में दो चम्मच घी डाल दे और जैसे ही घी गर्म हो जाएगा तब हम उसमें थोड़ा सा जीरा और कटा हुआ लहसुन ऐड करके इसे अच्छे से मिला दे। और आखिर में मैश करी हुई दाल ऐड करके आधा ग्लास पानी हम इसमें डाल देंगे। फिर उसके बाद आधा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हींग मिलाकर इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब पाँच दस मिनट के लिए हम इसे अच्छे से पकने देंगे। जैसे ही दाल पूरी तरीके से पक जाएगी तब हम इसे थोड़े से धनिया पत्ता से गार्निश करेंगे। तो आप देख सकते हो अब हमारी दाल बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो पूरी बनाने के लिए यहाँ मैंने दो कप आटा लिया है और उसमें आधा चम्मच नमक ऐड करा है। नमक यहाँ ऑप्शनल है, अगर आप नहीं खाते तो ना डालें। नमक डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिला देंगे। फिर उसके बाद पानी डालकर हम इसका एक डो बना लेंगे। आटा गूंदते समय आप इस बात का ध्यान रखें कि हमें इसे थोड़ा सा कड़ा ही गूंदना है, तभी हमारी पूरी अच्छे से बनती और फूलती है।
तो ये देखिए, अब आटा अच्छे से गूंद चुका है। तो अब मैं उसकी लोई बनाकर उसे गूंद लेती हूँ। बेलते समय आप चाहे तो आटे का इस्तेमाल कर सकते हो या तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और पूरी को रोल करते समय उसकी थिकनेस ज़्यादा कम ना करे तो इस बात का ध्यान आप ज़रूर रखें। तो ये देखिए, अब मैंने पूरी को बेल लिया है। तो चलिए अब चलते हैं इसको फ्राई करने के प्रोसेस में। तो अब यहाँ आप देख सकते हो कि तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। तो इसी समय हम पूरी को फ्राई करेंगे। तो ये देखिए, पूरी कितनी अच्छे से फूल चुकी है। पूरी के साथ साथ यहाँ मैंने थोड़े से कुरड़ई और पापड़ को भी फ्राई कर लिया है, जिससे हमारी थाली बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगी। तो कैसी लगी आपको ये महाराष्ट्रीयन थाली, ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और वीडियो पसंद आए तो इसे एक लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।